अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Siraj, आप देख रहे हैं Learning With Siraj YouTube channel. आज की मैं आपके साथ 9th class chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब पहले लाजमी कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ, जो कि मैं प्रीवियस वीडियो में बता दिया है आपको कि अगर आप इस PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं जो मैं अभी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आपको कमेंट सेक्शन के अंदर मैं पिन कर दूंगा लिंक को, आप वहाँ पर जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ यूट्यूब वीडियो के अंदर, टिकटॉक के अंदर जो है वो लिंक सपोर्ट नहीं होता, तो आपने जाकर यूट्यूब वीडियो देखनी है, वहाँ पर जाकर विजिट करना है और उसके बाद जो है आपको ये लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर इसको आसानी से डाउनलोड कर लेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम 9th class chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने PDF File के अंदर जो है 9th class chemistry की pairing scheme discuss की है। सबसे पहले तो इसको आपने अच्छे से देख लेना है। यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये है कि जो ये थर्ड लॉन्ग क्वेश्चन है ये थोड़ा सा मतलब डिफरेंट हो सकता है। अब कुछ लोगों को ही लगता है कि चैप्टर नंबर सिक्स सेवन से होगा, कुछ लोगों को लगता है कि चैप्टर नंबर सिक्स एट से होगा, तो इसमें कन्फ्यूजन है। काफ़ी ज़्यादा लोग ये कहते हैं कि चैप्टर नंबर सिक्स सेवन से होगा, इसके चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन फिर आपको इस लॉन्ग क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने के चक्कर में बिल्कुल भी जाना नहीं चाहिए, चाहिए ऐसा मुझे लगता है। अगर आप चाहते हैं तो करें, ज़रूर करें। अगर आपको ये तीनों चैप्टर्स अच्छे से तैयार हो जाते हैं तो कोशिश करें कि तीनों तैयार कर लें, ठीक है, फिर कोई आपके पास रिस्क वाला चांस नहीं होगा। तो मैं जो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ये फर्स्ट टू वाले लॉन्ग क्वेश्चंस अटैम्प्ट करें तो इंशाल्लाह आपके मैक्सिमम मार्क्स आएंगे। इससे लॉन्ग क्वेश्चन का first pair, second short question का first part, second part clear हो जाएगा। इसके अंदर जाकर आपने सिर्फ सिक्स सेवन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को तैयार करना है, फिर आपकी जो तैयारी है वो अच्छी हो जाएगी। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर चैप्टर वाइज मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। सबसे पहले मैंने important definition, important short questions and important long question discuss किए हैं, ठीक है। चैप्टर वाइज तमाम चैप्टर के, अब आपने इसको रीड खुद कर लेना है, ठीक है। मैं रीड नहीं यहाँ पर करूँगा और आप इसको डाउनलोड करके अच्छी तरह तैयारी अपनी कर सकते हैं। यहाँ पर चैप्टर नंबर थ्री देख सकते हैं और इसी तरह चैप्टर नंबर फोर लास्ट के ऊपर मैं जो आपको मोस्ट रिपीटेड पास्ट पेपर के क्वेश्चंस भी बताऊंगा, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को आपने अच्छे से तैयार कर लेना है, इंशाल्लाह आपका जो पेपर है वो आउटस्टैंडिंग हो जाएगा, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स है, ठीक है, सेवन है और इसी तरह ही अगर आप देखें तो चैप्टर नंबर एट है और लास्ट के ऊपर जो है यहाँ पर हमारे पास आ जाते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं पास्ट पेपर के, ठीक है। बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, इनको आपने अच्छे से तैयार कर लेना है। और यहाँ पर आप देखें तो रीजनिंग क्वेश्चंस भी हैं। अब ऊपर मैंने थोड़े से सिंपल क्वेश्चंस बताए हैं, यहाँ पर रीजनिंग क्वेश्चंस भी हैं और आपके पेपर में रीजनिंग क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये भी आपने इनको देख लेना है और अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। उर्दू मीडियम वाले भी देख सकते हैं, यहाँ पर साथ उर्दू भी लिखी है और ठीक है, ये देखें ये सारे क्वेश्चंस जितने भी हैं ये चैप्टर वाइज लिखे हुए हैं यहाँ पर और इन क्वेश्चंस को आपने बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है। और ये तमाम एट चैप्टर्स के जो उनसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस भी इसमें लिखे हुए हैं और ये सारे रीजनिंग क्वेश्चंस हैं जो कि आपके पेपर का हिस्सा हो सकते हैं, ठीक है। इनको भी आपने अच्छे से तैयार कर लेना है।
और यहाँ पर देख सकते हैं आप यूनिट नंबर सेवन है हमारे पास और इसी तरह ये हमारे पास यूनिट नंबर एट है। ज़रूरी नहीं कि आप ये सारे क्वेश्चन तैयार करेंगे, जितने आपसे प्रिपेयर हो जाएं वो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। आप उनको अच्छे से तैयार कर लें, वही इनफ है आपके लिए, ठीक है। आप उनको तैयार कर लेंगे तो आपकी जो उनकी तैयारी है वो अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और अगर आप इसके अकॉर्डिंग तैयारी करेंगे, जितनी भी मैंने चीज़ें आपको बताई हैं, तो इंशाल्लाह आपको जो chemistry का पेपर है वो बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग हो जाएगा। और आप काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि जो है आप बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बता देते हैं तो इनको प्रिपेयर करना मुश्किल हो जाता है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि आप जो है कोशिश करें, अगर आपसे ये नीचे वाले नहीं तैयार हो रहे तो आप ऊपर वाले तैयार कर लें, और अगर आपको ऊपर वाले थोड़े मुश्किल लग रहे हैं तो फिर नीचे वाले प्रिपेयर करें, लेकिन कोशिश करें कि आप दोनों में से किसी एक को अच्छे से तैयार कर लें। और अगर आप दोनों कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि फिर आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है मैंने तमाम के तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक लाजमी कर लें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें इस तरह की वीडियोस के लिए। अगर आप टिकटॉक के ऊपर देख रहे हैं वीडियो तो अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी वीडियो को शेयर करें ताकि तमाम के तमाम स्टूडेंट्स तक ये बात पहुँच सके। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।